गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैंने आपको co ordination compound चैप्टर शुरू किया था। मैंने आपको बोला था ये लीगेंड्स वगैरह, ये रूल्स वगैरह आप पढ़ना। अब मुझे नहीं पता आपने पढ़े कि नहीं पढ़े, बट आज मैं आपको नेमिंग ही सिखाऊंगी। सबसे पहले ये मेन है, एक नंबर में ये आता ही आता है इसमें से क्वेश्चन। तो सबसे पहले order of naming, the ionic complexes, the cation is named first and then anion. सबसे पहले केटायन का नाम आएगा, फिर एनायन का आएगा। जैसे सोडियम केटायन है, क्लोराइड एनायन है, ठीक है, तो नाम हमने कर दिया सोडियम क्लोराइड। नेक्स्ट है naming the coordination entity. The naming the coordination entity, the ligand are named first. Coordination जो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर है उसमें सबसे पहले लीगेंड को लिखते हैं। लीगेंड में भी अगर एक से ज़्यादा लीगेंड प्रेजेंट है तो अल्फ़ाबेटिकली लीगेंड्स को लिखेंगे, उसके बाद सबसे एंड में आएगा सेंट्रल मेटल का आयन का नाम। नेक्स्ट है name of ligand. The name of organic, uh, sorry anionic ligand end in O. ठीक है, जो एनायनिक लिगेंड है वो कैसे ख़त्म होंगे, ओ पे ख़त्म होंगे। In general if the anionic ligand name end in ide, ite, ate, जैसे नाइट्राइड, नाइट्राइट, नाइट्रेट, एट पे ख़त्म होगा मतलब। The final E is replaced by O, और जो फाइनल ई होगा उसको ओ से रिप्लेस कर देंगे, जैसे आइडो। ठीक है, एनायन जिस जो भी नेगेटिव चार्ज वाली स्पीशीज़ होगी, जो आइड है एंड में तो आइडो हो जाएगा, आइट है तो आइटो हो जाएगा, एट है तो एटो हो जाएगा। ठीक है, मतलब उसका जो ई है वो ओ से रिप्लेस हो जाएगा, जैसे ido, eto, ato respectively. For organic anionic ligand containing numerical prefixes such as triphosphate enclosing mark round bracket में होगा वो, ठीक है। The name of the positive ligand end in I U M and the neutral ligand such as for complexes. ये जितने भी है बेटा ये नेगेटिव लिगेंड है। देखो फ्लोराइड होता है ना तो फ्लोराइडो, इसको लिखेंगे कैसे, फ्लोराइडो, क्लोराइड को क्लोराइडो, ब्रोमाइड को ब्रोमाइडो। अगर डाई है तो दो है तो डाई, तीन है तो ट्राई, चार के लिए टेट्रा, पाँच के लिए पेंटा, छः के लिए हेक्सा, सात के लिए हेप्टा। ठीक है, सल्फेट के लिए सल्फेटो, ऑक्सलेट के लिए ऑक्सलेटो, साइनाइड के लिए साइनो, एसीटेट के लिए एसीटेटो, थाइसाइनेट के लिए थाइसाइनेटो, परऑक्सो के लिए परऑक्सो, ऑक्सो के ऑक्स के लिए ऑक्सो, नाइट्राइड के लिए नाइट्राइडो। ये सारे एज इट इज़ पता चल गया ना आपको, नेगेटिव के आगे ओ लग जाना है ई रिप्लेस करके। नेक्स्ट है पॉजिटिव लिगेंड, जैसे एन ओ पॉजिटिव है तो नाइट्रोसोनियम, ठीक है, ये है हाइड्राजीन है तो हाइड्राजीनियम, एन ओ टू पॉजिटिव है तो नाइट्रोनियम, ठीक है। नेक्स्ट है न्यूट्रल लिगेंड, जैसे C H three N H two methyl amine, direct लिखेंगे इसको। आगे है ethane one two diamine, इन इसके लिए एब्रीवेशन यूज होता है। The name of the ethane one two diamine should be used in preference to ethylene diamine, ठीक है।
नेक्स्ट है पिरिडिन के लिए पी वाई एब्रीवेशन यूज़ होती है C five H five N लगाओ तो वो पिरिडिन होता है, ठीक है, उसके लिए पी वाई एब्रीवेशन भी यूज़ होती है। और ट्राईफिनाइल फॉस्फीन के लिए triphenyl phosphine as it is, phosphine इस तरीके से। ये है थायोयूरिया के लिए टी यू यूज़ होती है एब्रीवेशन, और डाई डाई पिरिडाइल के लिए डाई पी वाई ये वाली एब्रीवेशन यूज़ होती है। H two O neutral ligand है, एक्वा वर्ड यूज़ होता है, अमोनिया के लिए अमाइन, एन ओ के लिए नाइट्रोसाइल, सी ओ के लिए कार्बोनाइल, सी एस के लिए thiocarbonyl. Order of naming, when the, uh, when more than one type of ligand are present, they are named in alphabetical order. ये मैंने आपको पहले भी बताया, एक से ज़्यादा लिगेंड प्रेजेंट है तो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर हम यूज़ करेंगे। जैसे ये हमारे पास कॉम्प्लेक्स है, इसमें देखो एक अमाइन लिगेंड प्रेजेंट है, एक नाइट्रो है, एक क्लोराइड है। तो सबसे पहले अमाइन आता है, उसके बाद क्लोराइड आता है, उसके बाद नाइट्रो आता है। तो नाम क्या हो जाएगा इसका, एमाइन क्लोराइडो एंड नाइट्राइटो एन, ठीक है। तो नाम क्या होगा, टेट्रा एमाइन, टेट्रा एमाइन, ठीक है। उसके बाद क्लोराइड, नाइट्राइटो, कोबाल्ट, फिर उसके ऑक्सीडेशन स्टेट। ऑक्सीडेशन स्टेट आपको निकालनी आपने रिडॉक्स चैप्टर में पढ़ी है, तो कैसे निकालनी है वो आपको पता होना चाहिए। जो न्यूट्रल लिगेंड होते हैं उनके ऑक्सीडेशन स्टेट ज़ीरो होती है, जो नेगेटिव वाले होते हैं जितना उन पे चार्ज होता है उतनी ही उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, और जो पॉजिटिव वाले होते हैं जितना उस पर चार्ज होता है उतनी ही उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट होती है। नेक्स्ट है न्यूमेरिकल प्रीफिक्सेस। न्यूमेरिकल प्रीफिक्सेस जैसे डाई, ट्राई, टेट्रा, ये तो आपको पता होना चाहिए, और ट्रिस, बिस, ट्रिस, टेट्रा किस, ये हम यूज़ करते हैं। Ligand include the numerical prefixes di, tri, tetra, then the prefixes bis, tris use करते हैं बाईडेंटेड लिगेंड के लिए हम, ठीक है। जैसे हमारे पास सी ओ थ्री इन लिखा हुआ है तो थ्री है तो ट्रिस लगेगा, दो होते तो बिस लगता, अकेला होता तो कुछ भी नहीं लगता। तो ethane one two diamine cobalt, ठीक है, उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट इस तरीके से इसका नाम लिखते हैं। अब इसमें देखो पी पी एच थ्री है, ट्राइफिनाइल फॉस्फिन है, ये पी पी एच थ्री किसकी एब्रीवेशन है, ट्राइफिनाइल फॉस्फिन की, ठीक है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, डाइक्लोराइडो, ये बाइडेंटेड लिगेंड है तो इसके लिए यूज़ किया हमने, दो लगे हुए हैं, बिस यूज़ किया तो ट्राइफिनाइल फॉस्फिन इसका बीच में नाम हम ब्रैकेट में लिखेंगे, उसके बाद निकल, उसके बाद उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट, ठीक है। नेक्स्ट एंडिंग, अगर एनायनिक है तो उसकी एंडिंग एट से होगी, जो सेंट्रल एटम है, जैसे यहाँ पे न्यूट्रल लिगेंड है तो यहाँ पे क्लोराइड आ गया, ठीक है, और यहाँ पे कोबाल्ट आ गया। अगर यहाँ पे, यहाँ पे नेगेटिव लिगेंड साइनाइड होता तो यहाँ कोबाल्टेट होता, ठीक है, नेगेटिव लिगेंड होता तो यहाँ पे कोबाल्टेट होता। अब यहाँ पे अमाइन है, न्यूट्रल लिगेंड है, तो कोबाल्ट लिखा, एंड में सेम एज इट इज़ होगा। जैसे यहाँ पे एन एच थ्री है तो यहाँ पे भी डायरेक्ट प्लेटिनम ही आएगा। प्लेटिनेट कब आएगा? जब यहाँ पे क्लोराइड ज़्यादा है, अमोनिया एक है, तो यहाँ पे जो सेंट्रल एटम है उसका नाम हो जाएगा प्लेटिनेट, एट से एंडिंग होगी। तो नेगेटिव जो एनायनिक कॉम्प्लेक्स होंगे उसमें एट लगेगा और जो कैटायनिक कॉम्प्लेक्स होंगे उसमें एज इट इज़ आप सेंट्रल एटम का नाम लिखोगे। अब मैं आपको ज़रा नेमिंग बता देती हूँ, अब ज़्यादा नहीं बताऊँगी, अब डायरेक्ट आपको नेमिंग बताती हूँ। जैसे मैंने इसका नेमिंग करना है ये फर्स्ट वाले का, तो सबसे पहले साइनो, साइनो है, एक क्या है, एक ये सेंट्रल एटम है, ये दो हमारे पास अंदर लिगेंड लगे हुए हैं। कौन से लिगेंड है? साइनो, ठीक है, इसको साइनाइडो यूज़ करते हैं हम एब्रीवेशन, ठीक है। तो इस दो लगे हैं तो डाई साइनाइडो, पहले सबसे पहले पोटेशियम को एज इट इज़ लिख देंगे, हल्का सा गैप देंगे, और इसकी नेमिंग हमेशा स्मॉल लेटर से ही करते हैं, पोटेशियम, फिर डाई साइनाइडो, ठीक है, आर्जेंटेट। आर्जेंटेट क्यों लिखा? क्योंकि साइनाइड जो है वो नेगेटिव लिगेंड है, तो नाम क्या बन गया इसका? डाइस, ये देखो पोटाशियम डाइसाइनाइडो या डाइसाइनो भी लिख सकते हैं आप, आर्जेंटेट ऑक्सीडेशन स्टेट इसकी वन आई, वन क्यों आई? साइनाइड के ऊपर माइनस वन माइनस टू हो गया, इसको एक्स मान लिया, इस पे प्लस वन होती है, तो plus one x minus two is equal to zero, minus one x A G की कितनी आ गई? प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट आ गई। इस तरीके से फाइंड आउट करते हैं। मैं आपको यहीं पे करके दिखा देती हूँ। ये देखो के ए जी सॉरी साइनाइड टू, ठीक है, साइनाइड की होती है माइनस वन, इसको एक्स मान लिया, इसकी प्लस वन, तो कितना हो गया one plus x minus two equal to zero, ठीक है, तो x minus one is equal to zero, x कितना आ गया प्लस वन आ गया, एक्स कितना आ गया प्लस वन, तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट इसीलिए वन लिखी हुई है, ठीक है। नेक्स्ट देखो इसकी अब अगर हमने नाम लिखना है तो इसका नाम क्या होगा, देखो अब ये अल्फ़ाबेटिकली सबसे पहले टेट्रा अमाइनो, ठीक है, इसमें टेट्रा अमाइन ही लिखेंगे, टेट्रा अमाइन, उसके बाद कौन सा है क्लोराइडो, ठीक है, फिर उसके बाद है नाइट्राइटो, एन ओ टू नाइट्राइटो, ठीक है, तो टेट्रा अमाइन क्लोराइडो नाइट्राइटो। अब यहाँ पे कौन से ज़्यादा हैं, अमाइन ज़्यादा है तो प्लेटिनम, फिर उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट, फिर उसके बाद सल्फेट आ जाएगा। ये देखो ऑक्सीडेशन स्टेट फिर सल्फेट। अब इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालेंगे, क्लोरीन पे minus one, N O two पे minus one, N H three पे ज़ीरो, तो क्या आ जाएगा इसको एक्स सल्फेट पे माइनस टू, तो कैलकुलेट करके आपको ऑक्सीडेशन स्टेट आ जाएगी। तो इनके ऑक्सीडेशन स्टेट याद करने आपको बहुत ज़रूरी है। अब आप सभी का नेम कर करके देखोगे। अगला एक और बता देती हूँ, यहाँ पे है टेट्राक्लोराइड, यहाँ पे पोटाशियम सबसे ज़्यादा, चाहे दो है चाहे तीन है, आपने सिर्फ पोटाशियम लिखना है। तो पोटाशियम, ठीक है, टेट्राक्लोराइडो मर्क्यूरेट, ये देखो, फिर उसके ऑक्सीडेशन स्टेट, ठीक है। तो इस तरीके से आप सभी को कर लोगे, इस तरीके से आप सभी नेमिंग कर लेंगे। उसके बाद है, अ, जो आइसोमेरिज्म है। आइसोमेरिज्म क्या होता है? Two or more compound having the same molecular formula but different arrangement of atoms are called isomers and the phenomena is known as isomerism. अब डिफरेंट टाइप के आइसोमर्स होते हैं, structural isomerism and stereo isomerism. तो सबसे पहले हम isomerism in coordination compound, structural isomerism में आता है ionization, hydration, coordination and linkage. Stereo isomerism में geometrical isomerism and optical isomerism. तो सबसे पहले बात करते हैं हम स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म की। तो isomer having the same molecular formula but different structural arrangement of atoms और groups of atoms around the central metal ion are called structural isomers. ठीक है, तो सबसे पहले आयनाइजेशन आइसोमेरिज्म आ रहा है इसमें। वो कंपाउंड कहते हैं जिनका मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम होता है बट स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है, उसको बोलते हैं स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म। इसमें सबसे पहले आ रहा है ionization isomerism. The compound which having the same molecular formula but give different ion in the solution, but ion solution में डिफरेंट देंगे, उसको बोलते हैं। ये आपने याद रखना है एक कंपाउंड, जब इसको हम सल्फेट बाहर रखेंगे, इसको अंदर रखेंगे तो इस तरीके के आयन आएँगे। जब हम ब्रोमीन को बाहर कर देंगे, सल्फेट अंदर कर देंगे तो इस तरीके के आयन आएँगे। तो दोनों में देखो आयन डिफरेंट है, इसमें सल्फेट आयन दे रहा है, इसमें ब्रोमाइड आयन दे रहा है। ठीक है, तो मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम ही रहा ना, अंदर बाहर हमने क्या किया वो फर्क नहीं पड़ता, बाकी फार्मूला सेम रहा बट, uh, स्ट्रक्चर क्या हो गया, डिफरेंट हो गया। नेक्स्ट है other compound having this type of isomerism are, ये सारे स्ट्रक्चरल, आयनाइजेशन आइसोमेरिज्म। नेक्स्ट है hydration isomerism. Hydration isomerism the compound which having the same molecular formula but differ in the number of solvent molecule present as a ligand. अब देखो इसको कैसे एक्सप्लेन करेंगे। जैसे हमारे पास है, ये है वायलेट कलर का क्रोमियम, अंदर सिक्स वाटर मॉलिक्यूल है, बाहर तीन क्लोराइड है। अब अंदर हमने पाँच वाटर मॉलिक्यूल कर दिए, एक क्लोरीन अंदर लिया है, दो क्लोरीन बाहर रह गए, एक वाटर मॉलिक्यूल को बाहर कर दिया, इसका ब्लू कलर ग्रीन कलर है। फार्मूला तो सेम रहा ना। अब यहाँ पे हमने दो क्लोरीन अंदर कर दिए, दो वाटर बाहर कर दिए, तो इसका डार्क ग्रीन हो गया। ये है हाइड्रेटेड, मतलब as a ligand water molecule कम होते जा रहे हैं और बहुत क्लोरीन बढ़ते जा रहे हैं। नेक्स्ट है coordination isomerism. This type of isomerism occur in compound contain both cationic as well as anionic entity. Isomers differ in the distribution of ligand and coordination entities. देखो हमारे पास ये लिगेंड है, C O N H three six chromium C N six अब हम क्या करेंगे? कोबाल्ट को इधर ले जाते हैं, क्रोमियम को इधर ले जाते हैं, कोई फ़र्क पड़ा? Formula same as it is रहा। ठीक है नेक्स्ट है linkage isomerism the compound which have the same molecular formula but it differ in the node of attachment अगर नाइट्रो NO2 nitrogen से अटैच होता है तो नाइट्रो एन लगता है। अगर ओ से लिंकेज कर रहा है तो नाइट्रो ओ लिखेंगे। ठीक है, इसी तरीके से साइनाइड अगर कार्बन से डोनेशन कर रहा है तो उसको साइनो बोलते हैं, अगर नाइट्रोजन से डोनेशन कर रहा है तो उसको आइसोसाइनो बोलते हैं। देखो ऑक्सीजन से लिंकेज है या नाइट्रोजन से लिंकेज है तो ये बन गया लिंकेज आइसोमेरिज्म। ठीक है, नेक्स्ट है stereo isomerism are the isomers which have the same molecular formula and chemical bond but they have differ in the special arrangement of atoms. तो इसमें सबसे पहले हम करने जा रहे हैं ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म दो टाइप के होते हैं, सिस और ट्रांस। ठीक है, अब सिस क्या होते हैं? When the adjacent atom on the one other are opposite to one another. ठीक है, अगर ligand occupy position either adjacent to one another are opposite, अगर सेम साइड पे अपोजिट लीगेंड पोजीशन ऑक्यूपाई कर रहे हैं तो उसको बोलते हैं ट्रांस। अगर सेम साइड पे सेम लीगेंड ऑक्यूपाई कर रहे हैं पोजीशन तो उसको बोलते हैं सिस। अभी मैं आपको क्लियर कर देती हूँ। तो सबसे पहले हम this type of square planar complexes ले रहे हैं, जिसमें स्क्वायर प्लेनर मतलब जिसमें चार लीगेंड हो। ठीक है, अभी ये सेम टाइप के एक साइड पे है, डिफरेंट टाइप सेम टाइप के एक टाइप पे सेम टाइप के सेम टाइप पे साइड पे है ना, तो इसको बोलते हैं सिस। अब इसको अपोजिट करना है, इसको इधर ले आओ, इसको उधर ले आओ, तब अपोजिट हुए ना दोनों साइड पे, तो इसको बोलते हैं ट्रांस। तो ये चार वाले में हो गया सिस ट्रांस। आपको कॉम्प्लेक्स याद करने होते हैं, आपको सिस ट्रांस आइसोमर बना के देने होते हैं, उसके जो भी आपसे पूछा जाएगा आपको बना के देना पड़ेगा किसका जियोमेट्रिकल।